हेलो एवरिवन आज हम आपको 10th class की math की exercise 1.2 की basic information के बारे में बताएंगे लाश्ट वीडियो में वैसे तो आपने SCF निकालना सिखा था यूक्विल डिविजन algorithm से और आज हम आपको SCF और LCM भी यूक्विल डिविजन algorithm से अलग जो method है एक है division method और एक है prime factorization method इन methodों से SCF और LCM को निकालना सिखाएंगे लाश्ट वीडियो में हमने statement 135 और 225 फी ली थी जिसमें हमने इनका जो SCF था वह 45 निकालना था तो आज इन method से भी आपका यही answer आना चाहिए जिससे की verify हो जाएगा भी कोई साही method परियोग करो आप concert same ही आएगा और आज का target आपको division method और factorization method से SCF भी निकालना सिखा रहे हैं और साथ में LCM भी आज सिखाएंगे तो सबसे पहले आज हम आपको सिखा रहे हैं HCF HCF इसको निकालने से पहले आपको इसका पूरा नाम पता होना चाहिए HCF का पूरा नाम है highest common factor और इसमें आपको क्या होगा हाइस्ट को मन फेक्टर लेना होगा और अब मैं आपको लेके चलता हूँ division method से SCF निकालना तो कैसे निकालेंगे आपको डिवीजन में डिवाइड में भाह करना है सिंपल जैसे डिवाइड स्टार्ट करते हैं जिसको आम टेटी भाग ही बोलते हैं कि बड़ेवाड इस्टेटमेंट अंदर छोटे वाली को बाहर रखेंगे और यह बन पे चलेगा और उसके बाद जो रिमाइंडर आ गया आपका वो बाहर रहेगा और जो आपने जिस से डिवाइड किया था वो इधर आके अंदर आ जाएगा फिर वन पे जाएगा फिर फाइफ फोर फिर यह अंदर आ जाएगा फिर यह पूरा-पूरा 90 डिवाइड हो गया तो इस तरह से आपका HCF आ गया 45 यह था आपका HCF अब डिविजन ही मैथर से मैं आपको LCM निकालना सिखाता हूँ अब हम आपको LCM निकालने से प्याले इसकी लिए आपको फुल फॉम का पता होना चाहिए LCM का मतलग होता है लवेस्ट कोमन मल्टिप्लाई यह मल्टिपल तो लवेस्ट कोमन मल्टिपल आपको इसमें निकालना है और वह आपका HCM बन जाएगा कैसे निकाल लेंगे डिविजन मैथड से समझना द्यान से तो डिविजन मतलग डिवाइड की तरह ही चलना है आपको इन दोनों स्टेटमेंट को एक साथ लिख लेना है और स्टार्ट ऐसे आप कर सकते हैं ठीक है तो आपको देखना है कि दोनों की दोनों स्टेटमेंट है जो यह एक ही टेबल पर चले जाएं तो मुझे लग रहा है कि साथ यह दोनों की दोनों सबसे पहले थ्री पे जा सकते हैं फाइप पर जा सकते हैं तो आपकी मर्जी है आपकी सिसे स्टाट करें सबसे पहले जिससे होता है उससे करना चाहिए जैसे कि थ्री पे जाएगा तो यहां पर आएगा फोर और फाइफ और यहां पर सैवन पर जाएगा six five पे जाएगा उसके बाद ये दोनों फिर दुबारा थ्री पे जा सकते हैं तो आप त्री पे ही चलाइए उसके बाद आप बड़ी रोक्म का यूज करें तो यह आपका अब ये 3 पे नहीं जा रहा है कि दुबारा चेक कर लिजी थ्री पे नहीं जा रहा है तो इसका मतलब फिर अब फाइब पे जाना चाहिए फॉर पे नहीं जाएंगे यह थ्री आ गया और यह फाइब अब दोनों अलग अलग हो गए हैं तो इनको एक करके आप इस तरह से कर सकते हो अब इनका LCM क्या बनेगा आप इनको आपस में मल्टी प्लाई ऐसे कर ले और जब मल्टीप्लाई करके आए का तो आपको मल्टीप्लाई करके ही पता लगेगा तो मल्टीप्लाई आप खुद कीजिएगा वह आएगा 675 इस तरह से आप division method से LCM और HCF निकाल सकते हैं अब मैं आपको बताऊंगा prime factorization method इस method से हम HCF और LCM निकालना सिखेंगे तो statement हमारी वह रहेगी 135 और 225 पर कैसे करना है SCF और LCM उसके लिए आपको फैक्टर करने हैं इनके टुकडे बनाने ऐसे अलग लग इसको बोगते हैं prime factorization method सबसे देखो किसने पर जा सकता है सबसे कम जितने पर जाएगा आप उससे ही ट्राइब करेंगे तो यह जा सकता है 3 पर फिर 3 से अब 3 से अब 5 हो गया इसी तरह यह चेक करें यह 2 पे तो जाएगा नहीं 3 पे जाएगा जाएगा जरूर जाएगा और फिर 3 पे अब 3 पे नहीं जाएगा 5 पे 5 पे ही जाएगा अब आप इनको डिफरेंट डिफरेंट लिख लें आप इनकी जो निकल क्या यह फैक्टर इसी तरह है टू टू 5 के भी आप फैक्टर लिखेंगे अब आपको HCF और LCM निकालना है HCF कैसे निकलेगा जो common factor रहा है तो highest common factor है इसमें आपस में क्या match हो रहा है 5 और क्या match हो रहा है 3 उसके बाद यह 3 है एक और 3 match हो रहा है वही पाइब नहीं बस और match नहीं हो रहा है तो 5 3 is a 15 5 15 3 is a 45 यह आपका LCM LCF आगे देखो 45 भी यहाँ पर आया LCM निकाल लेंगे जो common factor है पहले तो उनको लिखो आप उसके बाद है जो common factor नहीं है वो 3 था उदर से और इदर से 5 था और सारो के आप multiply करेंगे तो 675 जो यहाँ पर आये था वही यहाँ पर आएगा तो इस तरह से आपने division method से भी और prime factorization method से भी LCF और LCM निकालना सीख लिया अगर हम exercise की बात करें exercise 1.2 उसमें भी हमें LCM, SCF इनी के बारे में पूछा गया है बताया है तो अगर थोड़ा विचार करें तो जैसे question वन में हमसे पूछा गया है कि प्राइम के फैक्टर निकालिए तो प्राइम फैक्टर यह फैक्टर जो भी है कैसे निकलेगा जैसे हमने कोई स्टेटमेंट ले लिया जैसे ले लिया 140 140 तो कैसे करेंगे ऐसे टुकड़े बनाएंगे इसके सबसे चोटी स्टेटमेंट से करेंगे इसको डिवाइड जिससे जा सकता है और इस तरह से आप इसको करते जाएंगे लाश्ट तक फिर इसके आप ऐसे टुकड़े जो भी आए वह एक साथ सो कर देंगे यह आपका फैक्टर हो चुके प्राइम फैक्टर बन चुके अदर्वाइज आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं जैसे कोई नंबर ज्यादा बार आया है तो पावर बना आ उसके बाद कोशन नंबर टू में जो आपको बताए गया है वह LCM और SCF को LCM और SCF को LCM और SCF की मॉल्टिप्लाई को फर्स्ट नंबर इंटु सेकिंड नंबर पहली संक्या गुना दूस्ट संक्या जिसे बोलते हैं कि एकवल सो करना है अब और रिलेसंशिप आपको सो करक आपको फर्स्ट नंबर मान लीजिए आपका फर्स्ट नंबर है 26 और सेकिंड नंबर है 91 तो अब आपको यह कंडिशन वेरिफाई करने के लिए फर्स्ट नंबर सेकिंड नंबर की मॉल्टिप्लाई करनी पड़ेगी वो तो आपको गीवन है और इधर LCM और SCF को भी आपक आपको फाइंड करना पड़ेगा तो उसके लिए आप क्या करें अलग अलग इसके टुक्ड़े बना लीजिए 26 के टुक्ड़े बनाया आपने इसी तरह 91 के भी आप टुक्ड़े बनाएंगे या आपका 7013 SCF निकला आपका जो कॉमन फेक्टरे 13 कि ऐसे फोना चाहिए और LCM आपका आया 2730 2730 इनकी आपस में जो आप मुल्टिप्लाई करेंगे वो आएगा 182 अब LCM भी निकाल लिया आपने SCF भी निकाल लिया आपने अब अगर आपको ये रिलेसंशिप्स हो करनी हो तो उसके लिए आप क्या करेंगे LCM LCM multiply HCF मतलब आप 13 sorry 182 और 13 को multiply कर देंगे और उधर से फर्स्ट नंबर और सेकिन नंबर को multiply कर देंगे तो जो multiply इनकी आएगी वही multiply यह आएगी इस तरह से आप इनको verify कर सकते हैं इस तरह कोशन नंबर टू में आपको ये बाते बताए गई हैं कोशन नंबर अगर थरी की बात की जाएं कोशन नंबर अगर थरी की बात की जाएं तो उसके अंदर भी आपको प्राइम फैक्टर ही निकालने हैं पर स्टेटमेंट में टू डिजिट को लेके तो आपको टू स्टेटमेंट ये तू नंबर वाली संख्याओं को तो कर सकते हो जैसे अभी हम कर रहे थे नाइन्टी वान और ट्व इसको आप कैसे करेंगे इसको करने के लिए आपको तीनों के अलग अलग टुक्टे बनाने कोड़ेंगे इसी तरह 15 के बनाई आप 21 के बनाई ये फिर इनको ऐसे जैसे लाश्ट टाइम सिखाया गया आपको राइट कर लेजिए अब जो इसमें कोमन है वो SCF आ जाएगा कोमन आपका दिखी रहा होगा ये कोमन है थ्री तो SCF आपका थ्री आ गया LCM आपका हो जाएगा जो कोमन है जो कोमन नहीं है सब लिख लेंगे और मल्टिकलाई कर देंगे आप 67, 400 basis का answer आजएगा तो इस तरह से आप question number 3 में इन questions को solve करेंगे और एक question होर बता रहा हूँ मैं आपको जिसमें आपको कुछ formula ध्यान रखने है अगर आपको LCM निकालना है तो आपको अगर first number second number और SCF दे रखा है तो इस तरह से आप निकाल लेंगे first number multiply second number divide में HCF और अगर HCF निकालने के लिए बोलेगा तो से मैं ऐसे चलेगा first number multiply second number divide में LCM इसी तरह आप first number और second number की भी formula निकालने के बना सकते हैं जैसे कि LCM multiply HCF divided by second number अगर second number निकालना है तो LCM multiply HCF divided by first number आप टिखेंगे तो एक question लेते हैं इसकी बेस पर जिससे आपको ही समझा जाएगा यहां पर ले लेते हैं हमारे पास question है यह question है हमारे पास कि HCF 9 है कि first number 306 है और second number 657 है तो LCM निकालने के लिए बोलना है उसने फॉर्मूला आपको पता ही है LCM को formula यह रहा पहले number पर है first number multiply second number divided by 9 9 से आप इसको काड़ दीजिए और multiply कर दीजिए आपका answer आ जाएगा इस तरह से आप इस exercise को कर सकते हैं और फिर भी अगर कोई problem हो तो आप comment में लिख सकते हैं थैंक्यो